आज S.I.E. का सावइंस्पेक्टर का 16 नम्मर अपिसोड हम लोग कर रहे हैं इससे पहले 15 एपिसोड हम लोग कर चुके हैं अभी हम लोग S.P.T. के रेलवे समान ग्यान और विज्ञान से दो बुक से हम लोग टॉपिक्स ले रहे हैं वन लाइनर कर रहे हैं साथ ही कुछ model sets और हम लोग पढ़ने के लिए जो कुछ समझ कर पढ़ने के लिए Lucent या Crown के बुक से topics ले रहे थे वो अभी रुग गया है और current affairs ये दो topics अभी रुग गया है चुकर BPSC का एक्जाम बीच में आ गया है 17 के बाद हम लोग Lucent या Crown जो आपके पास संभव हो जिके जिसकी पढ़ने के लिए वो भी आपके पास रहनी चाहिए वो भी चलेगा और एक monthly magazine जिसे हमारी इसाफ से समान ग्यान दरपन current affairs के लिए आप लें और नहीं तो कोई भी एक monthly magazine मासिक जो आप समझें वो current affairs का आप लें एक हम लोग monthly magazine से current affairs भी करेंगे जो बहुत productive होगा और बहुत जरूरी है current affairs कोश्चन भी 8-10 बार है देख सकते हैं अब आई ये बात करते हैं कि जो topics हम लोग करने हैं वो topic है gkgs से railway gkgs से speedy से वो हम लोग page नंबर 52 से पच्चपन करेंगे यानि 4 pages इसमें बहुत important आपको one liner है कुछ महत्पून topics है RRB के जो questions है one liner वो सब करते जाना है जो topics हम लोग विच्छे में box में दिखाए देगा उसकी हम लोग बात करते हैं और वो है इसमें सबसे पहले waterfall आपको दिखाए देगा तो भारत की जलपरपाद जो प्रमुक हैं वो एक जिगह collected हैं लेकिन इसमें एक बहुत important नहीं दिया हुआ है और वो है भारत का सबसे उचा जलपरपाद highest वो है करनाटका का कुंचिकल जलपरपाद जो वराही नदी पर है करनाटका में सबसे अधिक उचाई परिस्थित waterfall अब तक बहुत सारे लोग जोग या गरसुपा को ये भी करनाटक में है इसे सबसे उचा जलपरपाद मानते हैं लेकिन उसमें आप सुधार कर लें एड़ कर लें कुँचिकल जलपरपाद वराही नदी पर करनाटका में तो ये जलपरपाद एक टॉपिक आपको दिखाए देगा उसके पाद नेक्स टॉपिक है कुछ फसल के उतपादर जैसे लॉंग है, रबर है या केसर है इनके उतपादक राज प्रमुक उतपादक राज, टॉप्मोस्ट एस्टेट जो इनके उतपादित करते हैं तो यहाँ पर एक कलेक्शन है, यह आप कर लें और साथ ही कुछ महादपून खनिज मिनिरल्स, इनका भी टॉप्मोस्ट प्रोडूसिंग एस्टेट किया हुआ है बहुत इंपॉजिट, जैसे सोना है चांदी है, तांबा है, इनके उतपादक राज़ कौन है, यूरेनियम है, माइका है तो यह यहाँ पर एक जएक कलेक्शन है इसे आप कर लें, यह तीन महादपून टॉपिक्स पेज नंबर 52 पे आप दिखाए देंगे उसको नेक्स पेज़ पे आप जाएंगे तिरपन नंबर पेज़ पे, तो यहाँ पर सबसे पहले कुछ प्रमुख दर्शन दिखाए देंगे जो 6 प्राचीन दर्शन है उनके संस्थापक, तो सांक दर्शन, नयाई दर्शन, वैशेशिक दर्शन इनके संस्थापक कौन थे, बस इतना आपको जानना है यह आप एक जगे नोट डॉन भी चाहें तो कर लें और इन्हें धियान में रखें, चोकर यह बराबर एक्जाम्स में आते हैं और कुछ प्रमुक कमीटियां, जो प्रमुक मुद्दों पर जैसे गर सोधार है, बैंकिंग सोधार है या पंचायती राज पर है, केदराज संबंध पर है, सरकारिया आयो, बहुत बार पूछ चुका है तो यह कमीटिया एक जगह है, इसे आप ध्यान में रखें, यह भी एक्जाम्स में आते हैं उसके बाद नेक्स्ट पेश पर आप जाएंगे, चववन नंबर पर है, तो यहाँ पर आपको पंच वर्शी योजना और फिर उनसे संबंधित महात्पून तत्य आपको दिखाए देंगे तो भारत के प्रमुख पंच वर्शी योजनाएं अब तक बनी हैं, 1951 से लेकर 55 वर्श और बीच में ट्रॉसा गैप भी रहा है, जिसे हम लोग प्लान हो लिडे कहते हैं, या रॉलिंग प्लान कहते हैं तो यह आप समझ लें, पंच वर्शी योजनाएं यहाप दिए हुए हैं, उनके कुछ महात्पून तत्त थे उसके बाद हम लोग कुछ सेट बनाते हैं, 4500 सेट्स हैं, यहाँ पर 10 सेट्स बनाने हैं, 81 से लेकर 80 तक, 10 सेट्स आपको बनाने हैं, यह बना जाएं, model सेट्स नहीं सेट्स, यह 10 सेट्स आपको दिये हुए हैं, यह आप बना लें, यह सारे सेट्स जिन में लगबग 15 से 20 one liner है इने भी आपको बनाना है और उसके बाद हम लोगे एक राज्य करते हैं तो आज बारी है पश्चमी राज्यों की, अब हम लुग शुरू करेंगे गोवा, आज गोवा एक राज्य हम लोग करेंगे गोवा की भाशा कौंकरी भाशा है, गोवा का राज के चिर्निक क्या है, गोवा के कुछ मात्पून तक थे, कोई की नेशनल पार्क, आप जानते हैं, गोवा में समुधर अनुसंदान संस्थान है, बहुत बार एक्जाम में आ चुका है, तो ये सब आप गोवा से सम्बंदि कर रहे हैं, ये टॉपिक्स जो पेजे हम लोग बॉक्स में कर रहे थे, वो साइंस के टॉपिक्स में समाप्त हम लोग कर चुके हैं, फिर से लौट कर आप रिवाइस कर रहे हैं, ये जो टॉपिक्स हम लोग ले रहे हैं, ये बैक होकर फिर से हम लोग रिवाइस कर रहे है कि यह अच्छी बात है आप पहले कर चुके हैं पढ़ चुके हैं आप फिर से इसे रिवाइस कर रहे हैं तो इसे कर रहे हैं जहां तक सम्होगा अप फिर हम लोग बैक होंगे कंप्लीट करके और फिर रिवाइस करेंगे तब ही हमें याद रहेगा आज 103 नमबर पेज़ पर आप जाएंगे तो यहां पर बहुत महाधबून उर्जा का रुपांतरन आपको दिखाए देगा बहुत सारा लॉड़ी स्पीकर में या कार की बैटरी में या मोटर में यह सम् उर्जा का रुपांतरन कर लें यहां पर आपको 103 नमबर पेज़ पर दिखाए देगा साथ ही लेंस और दरपन यानि लाइट का टॉपिक है फिजिक्स का तो कहां पर रखेंगे किसी आपजेक्ट को उसका परतिविम कहां बनेगा या लेंस से सम्मांदित कहां पर ये आप दर्पन से सम्मांदित यहां पर आपको कालेक्शन मिलेगा और साथ ही उत्प्रेरख कैटलिस्ट है उनका वी बहुत अच्छा कालेक्शन है कुछ reactions हम लोग जब करते हैं तो उसे तेज या सलो करने के लिए हम उसमें उत्प्रेरक का परियोग करते हैं कई बार उत्प्रेरक का काम है रहसाइनिक परसिकरिया को बढ़ा देना या सलो कर देना तो यहाँ पर कुछ मात्प्रेरक हैं वो आप देखें जैसे अमोनिया कैस बनाने में या सल्फियूरिक एसिड बनाने में किस के उत्प्रेरक का परियोग करते हैं बराबर एक्जाम से आता है की बनाने में कौन सा उत्प्रेरक परियोग करते हैं यह आप एक जगह यहां पर दिया हुआ यह भी कर लें साइंस का बहुत मात्पून टॉपिक आज उसके बाद नेट्स टॉपिक पर एक सो पांच नमबर पेज पर आप जाएंगे तो यहां पर आपको विज्ञान यह प्रादियो की यानि साइंस और टेकणियो का टॉपिक दिखा देगा DRDO रक्षा प्रादू की डिफेंस टेक्णो लोजी समंधूरोची सम्मंदित संस्थान है जबकर इस्रो सेटीलाइट और उसके निर्मान से समंदित संस्थान है तो यहाँ पर DRDO से मुक्रूप से सम्मंदित तथ दिखाए देंगे यानि कौन सा हमारा मिसाइल सतह से हवाय में मार कर सकता है सतह से सतह में मार कर सकता है पहला मिसाइल कौन सा था ब्रमोस किस प्रकार का मिसाइल है ये सारे details यहां पर रक्षा प्रादुकी से सम्मंदित दिखा देंगे तो science and technology यहां पर के topic है इसे कर ले उसको science में भी हम लोग 10 model sets बनाते हैं GKJS में set यहां पर model sets 151 से लेकर 160 के भीश 10 model sets page नमबर दे जा रहे हैं आप जहाएं इसे बना जाएं बहुत important है यह exams में आई हुए questions हैं और संभा है कि आपके exam में भी दिखाई दे सकते हैं तो यह 10 model sets के साथ आज के topics 4 से 5 pages हैं इन्हें आपको complete करना है सत्रे तारीक के बाद आपको lucent या crown दोनों के हमें देंगे जो संभा हुआ आपके पास वो आप रखे है आप पढ़ेंगे और साथ ही current FF भी हम लोग करेंगे magazine आप October का market में आ चुका है वो आप ले ले और 7-8 दिनों के बाद November का भी आ जाएगा वो भी आपको लेना होगा अगर ठीक लगे तो सामान ग्यान दरपन आप ले सकते हैं यह आज के topics हो गए इसे आप complete करें और तालिस घंटे के लिए यह topics आपको दिये जा रहे है चेक केर